नमस्कार मान्य प्रधानमंत्री जी द्वारा कल देश के नाम दिये गए अपने संदेश में देश के लिए 20 लाग करोड रुपे का आर्थिक पैकेज की गोशना की है मैं इस आर्थिक पैकेज के लिए परधान मंत्री जी को धन्यवाद करता हूँ और हर दिक अविनंदन करता हूँ यह पैकेज पूरे देश के समाज के हर वरक के लिए संजीवनी का काम करेगा देश की अर्थवश्था जो किछले कुछ दिनों से पट्री से उतरती हुई नजर आ रही थी दुबारा से पट्री पर आएगी इस अर्थिक पैकेज से जहां देश के हर वरक को समाज के हर क्षेतर में तरक्की के आयाम खुलेंगे वही पर वपारी वरक को भी इस पैकेज से बहुत लाब होने वारा है और वपारी वरक भी इस पैकेज से आतम निरवर्था की आओर बढ़ेगा इस पैकेज में परधान मंत्री जी ने विशेश तोर से सुद्शी अपनाने पर बल दिया है परधान मंत्री जी दुआरा लोकल पर वोकल वाली जो बात कही है वह भी हर छोटे वेपारी के लिए घरेलू उत्बादन करने वाड़े छोटे उद्योगों के लिए आम वेपारी के लिए बहुत महत्तपूर्ण बात है इसमें घरेलू उत्बादन को बढ़ाने की बात का संदेश दिया गया है में कि म세요 best दौर पर ये दर्शाता है कि अब हमें लोकल अपनाना है और लोकल पर वोकल होना याने कि स्वयम भी लोकल अपनाना है और को भी लोकल अपनाने के लिए प्रिरित करना है विशेश तोर से जो आजकल जो ट्रेंड चला हुआ है मल्टी नेशनल ब्रेंडिड आइटमें खरीदने का या ब्रेंडिड कपड़े पहनने का उसकी बजाए हमें लोकल की तरफ ध्यान देना होगा और अगर हम लोकल अपनाएंगे लोकल को पहनेंगे तो हमारा लोकल वेपार सुदेशी वेपार बढ़ेगा सुदेशी उत्पादन बढ़ेगा और सुदेशी उत्पादन बढ़ने के साथ जो एक्सपोर्ट है उसमें भी बढ़ावा होगा और यह जो संदेश है इंपोर्ट को कमी करने वाड़ा इंपोर्ट के उपर हमें ये संदेश देता है कि हमें इंपोर्ट कम करना है, एक्सपोर्ट ज्यादा करना है इस से देश की अर्थववस्ता में एकदम से उचाल आएगा, अर्थववस्ता दुरुस्तो भी अर्थववस्ता बढ़ेगी, अर्थववस्ता में जो पिछले करोना महामारे की वज़े से जो पिछले दिनों अर्थववस्ता में जो कमी आई है, उस कमी को पूरा कर लिया ज चलेगा ऐसा मेरा मानना है विश्व गुरू बनने बनाने की और कदम रखते हुए परदान मंत्री जी का ये संदेश परदान मंत्री जी की इस रात पैकेज के लिए उनका बहुत-बहुत आभार धन्यवाद जय हिंद जय भारत थैंक ताज़ा प्डेट्स के लिए अर्थप